अब हम लोग समझते हैं कि DOCTYPE क्या है और क्यों यूज करते हैं इसे हम लोग। तो सबसे पहले चीज, DOCTYPE में डिक्लेयर करने का तरीका क्या होता है, मैं आपको फिर से एक बार रिवाइज करवाता हूँ। इसमें क्या होता है, आप ब्रैकेट ओपन करोगे और वहां पे एक्सक्लेमेटरी मार्क लगाओगे और DOCTYPE लिखना है। अब DOCTYPE यहाँ पे मैंने पूरा कैपिटल में लिखा है क्योंकि ये हाईलाइट हो सके कि हाँ ये DOCTYPE है, ये यूजर के लिए है। अगर मेरा कोड कोई और पढ़ रहा है तो आसानी से समझ सके ये कौन सा टाइप का डॉक्यूमेंट है, ठीक है। और ये कैपिटल स्मॉल कुछ भी आप कर सकते हो, इसमें रेस्ट्रिक्शन नहीं है। और दूसरा चीज होता है जो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं वो कौन सा डॉक्यूमेंट है। तो यहाँ पे अभी हमारे पास कौन सा डॉक्यूमेंट है, HTML, तो इसलिए हमने ये DOCTYPE declare किया है। अब अगर आप देखना चाहते हो कि और किस टाइप का डॉक्यूमेंट होता है तो आप W3ORG पे जाके आप देख सकते हो। यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे क्या है, मैथ ML, जैसे HTML होता है उसी तरीके से हमारे पास एक मैथ ML होता है जिसमें मैथ हम लोग डिस्कस करते हैं, उसमें ब्राउजर पे मैथ के रिगार्डिंग कुछ भेज रहे होते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इसने लिखा है DOCTYPE और मैथ, ठीक है। फिर आगे जो भी इनका सिंटेक्स है वो इन्होंने यूज किया हुआ है। फिर जो तीसरा टाइप जो मैं आपको एग्जांपल दिखा सकता हूँ वो है SVG। SVG क्या होता है, ग्राफिक्स होता है, मतलब कोडिंग से हम लोग ग्राफिक्स बनाते हैं, इमेजेस बनाते हैं, तो उसका DOCTYPE क्या होता है, SVG। तो आप देखो उसका डिफरेंट तरीके से उन्होंने डिक्लेयर किया है। तो आप ऐसा मत सोचो कि सिर्फ DOCTYPE का कहने का मतलब ये हो गया कि सिर्फ HTML ही होगा, और भी चीजें होती हैं। तो ये तो हो गया पहली चीज। दूसरी चीज का फायदा क्या है कि हम यहाँ पे ये भी इससे पता चलता है कि हम HTML का कौन सा वर्जन यूज कर रहे हैं। अभी जो करंट HTML है वो है HTML5 और ये HTML5 का ही सिंटेक्स है, ये जो DOCTYPE है। तो इससे हमें एक चीज और पता चलता है कि भाई कौन से वर्जन का HTML आप यूज करो। हो सकता है कोई 5 साल पहले का HTML बनाया हुआ हो और मुझे उसको बोला जाए कि इसको देखो, इसमें कुछ चेंजेस करो, तो मुझे पता तो रहना चाहिए कि कौन सा HTML इन्होंने यूज किया है। अब आपको मैं दिखाता हूँ कि वेरियस तरह के अलग अलग वर्जन में किस टाइप का था DOCTYPE. तो अगर आप यहाँ पे आओगे इस वेबसाइट पे W3 school पे, तो आप देखोगे कि यहाँ पे HTML जब 4 था तो आप देख सकते हो DOCTYPE कैसा हुआ करता था, और जब ये XHTML हुआ करता था एक जमाने में तो इसका सिंटेक्स कैसा था। तो अब बात ये होता है कि हो सकता है 10 साल पुराना वेबसाइट हो जो XHTML पे बना हुआ है और उसे मुझे आज चेंज करने के लिए कहा गया, तो मुझे पता तो रहेगा, इस DOCTYPE को देखते के साथ मुझे पता चल जाएगा कि भाई ये XHTML में बना हुआ है, तो उस समय पे जो जो चीजें थी वो यूज करना है।
अब जो तीसरी चीज़ है, जो क्वेश्चन हमारा उठता है कि इसको यूज़ करना इतना क्या इंपॉर्टेंट है, बताना क्या ज़रूरी है, क्योंकि मैंने तो आपको ये भी बताया कि ब्राउज़र तो कुछ गलती बताता ही नहीं है, कुछ गलत करता ही नहीं है, तो फिर उसको बताने की क्या ज़रूरत है। ठीक है, हमें तो भी पता रहेगा कि क्या है, हम देख के समझ सकते हैं एक यूज़र। तो देखो, एक पहला तो ये फ़ायदा है कि अगर आपके अलावा कोई और इस पर काम करेगा तो उसको पता चल जाएगा कि भाई साहब कौन सा वर्जन है और कौन सा डॉक्यूमेंट है ये, first thing. Second thing, browser को बताना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि आप एक तरह से कंसीडर ये करके देखो कि जब भी मैंने आपको बताया था कि वो एरर नहीं देता है तो क्या करता है, प्रिडिक्ट करता है आपके पूरे डॉक्यूमेंट को। अगर आप यहाँ पे ये नहीं लिखते हो तो पूरे डॉक्यूमेंट को पहले पढ़ेगा, फिर समझेगा कि अच्छा ये HTML लिखा हुआ है, मैथ ML या SVG नहीं है, ये HTML है। तो कब समझेगा, जब पूरा का पूरा कोड पढ़ लेगा। ठीक है, फिर यहाँ पे प्रिडिक्ट करेगा सिंटेक्स देख के कि अच्छा ये HTML5 है क्या, फिर उसके हिसाब से आपका चीज़ों को रन करना स्टार्ट करेगा। लेकिन अगर आप पहले ही ये डिक्लेयर कर देते हो तो पहले लाइन पे समझ गया कि ये HTML type का डॉक्यूमेंट है और दूसरा कि HTML5 है, तो क्या करेगा कि जो रूल HTML5 के लिए था वो निकाल के बैठ जाएगा, पहले ही तैयार रेडी रहेगा, रादर देन कि पहले पूरा डॉक्यूमेंट पढ़ के सोचे कि ये किस टाइप का है। तो क्या होता है कि वो जो प्रोसेस था कि वो डिसाइड कर रहा था ब्राउजर कि ये किस टाइप का डॉक्यूमेंट है, वो हमारा टाइम बच गया। तो इसलिए टाइम जब जल्दी रेंडर करने के लिए, जल्दी वेबसाइट खुलने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप प्रॉपर डिक्लेयर करो कि आपने किस टाइप का डॉक्यूमेंट है और कौन सा वर्जन है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको चैनल को दोबारा ढूंढना ना पड़े और जब भी मैं कोई ऐसा कंटेंट बनाऊं तो वो आप तक पहुंच सके।